Hello students, how are you? कैसे हैं आप? I am Sunil Mishra sir and I am going to start very first chapter of your history book which is French Revolution. हम आपके इस बुक के फ्रेंच रिवॉल्यूशन चैप्टर का ये पहला पार्ट बनाने जा रहे हैं वीडियो, और हमें लग, <coughs> लगता है कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए होने वाला है। तो क्लास सिक्स टू एट आप लोगों ने <clears throat> इंडियन हिस्ट्री को अच्छी तरह जाना, समझा, पढ़ा। क्लास सिक्स में आपने first पार्ट के तौर पर एंशियंट हिस्ट्री को पढ़ा, सेकेंड पार्ट के तौर पर आपने क्लास सेवन में मेडिएवल हिस्ट्री के बारे में पढ़ा और थर्ड पार्ट के रूप में आपने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा class IXth में। ये जो class 9th में हिस्ट्री आप पढ़ेंगे ये इंडियन हिस्ट्री से बाहर वर्ल्ड हिस्ट्री से संबंधित है। खास करके इसके जो पहले के तीन चैप्टर हैं, फ्रेंच, उसमें फ्रेंच रिवॉल्यूशन से संबंधित आप समझ समझेंगे, दूसरे में रशियन रिवॉल्यूशन और तीसरे में हिटलर और नाजिज्म के बारे में आप पढ़ेंगे। तो इस वीडियो में हम फ्रेंच रिवॉल्यूशन का first पार्ट प्रस्तुत करने जा रहे हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो ये फ्रेंच रिवॉल्यूशन का जो first पार्ट है ये उस घटना से शुरू होता है जो 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को हुआ था। अचानक राजा एक ऑर्डर देता है और उसके ऑर्डर पर पूरे जो आर्मी है वो शहर की ओर प्रवेश करती है। लोगों में एक र्यूमर फैलता है कि राजा ने लोगों को शांत करने के लिए ये ट्रूप्स को भेजे हैं और जो कुछ कभी भी पब्लिक के ऊपर फायर कर सकती है। पहले से ही गुस्से से भरी जनता अपने अपने घरों से निकलती है, जिसे कम से कम सात हज़ार औरत और मर्द शामिल होते हैं। वह वहाँ से चलते हुए टाउन हॉल पहुँचते हैं और टाउन हॉल में वो एक पीपल्स मिलिशिया गठित करते हैं और इस पीपल्स मिलिशिया को गठित करने के बाद वो आर्म्स की खोज में, हथियारों की खोज में गवर्नमेंट बिल्डिंग्स में प्रवेश कर जाते हैं। फिर कुछ समय के बाद वो वहाँ से आ, कुछ लोगों का एक समूह शहर के जो पूर्वी भाग होता है, वहाँ पर चल पड़ता है और वहाँ पर एक जो पुराना बहुत फ़ेमस जेल होता है, जिसे वेस्टाइल्स का प्रिजन कहते हैं तो उस प्रिजन पर धावा बोल देते हैं, उसको वे लोग तोड़ देते हैं, उसके कमांडर की हत्या कर दी जाती है और उसमें जो भी कैदी थे, उनको वहाँ से रिलीज़ कर दिया जाता है, छुड़वा लिया जाता है। कैदियों की संख्या सिर्फ़ सात ही थी। लेकिन ये महत्वपूर्ण नहीं था कि उन्होंने एक को, किसी जेल को तोड़ा, कुछ कैदियों को आज़ाद करवा लिया, बल्कि इससे बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण बात ये थी कि ये सरकार के डिस्पोटिक पावर का प्रतीक बन गया था। यानी सरकार के जो राजा का जो निरंकुश शक्तियाँ थी, उसका एक ये प्रतीक बना हुआ था और इसको ध्वस्त करके लोगों ने एक तरह से राजा के उस प्रतीक को, उस डर को ख़त्म कर दिया था। लोगों ने उसके ईंट को, उसके पत्थर को खरीदा और अपने अपने घरों में स्मृति शेष के रूप में रख लिए। इस तरह से ये जो जो घटनाएँ घटती है, वो पूरे देश में फैल जाती है। पेरिस और उसके दूसरे क्षेत्र में ये फैल जाती है और लोग अलग अलग क्षेत्र में दंगे फैल जाते हैं। इसके बाद क्या होता है और आखिर ये सारी घटनाएँ क्यों होती है? ये चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी की घटना इतिहास में French Revolution के नाम से फ़ेमस है। लेकिन इस French Revolution के पीछे क्या कारण थे? आखिर लोग क्यों राजा से इतने नाराज़ थे? इन सारी बातों को हम नेक्स्ट टॉपिक में समझने का प्रयास करेंगे। फ़िलहाल इतना ही। मेरे साथ बने रहिए और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।